जदयू या नीतीश जी कह सकते हैं कि वो दबाव बना रहे हैं इसके माध्यम से कि आप सीटों का बंटवारा पहले कीजिए, तब फिर मंत्रिमंडल का विस्तार होगा।
हम्म।
यही बात नीतीश कुमार महागठबंधन में भी वो कर रहे थे कि पहले सीट शेयरिंग कर लीजिए, जब वहाँ नहीं हुआ हाँ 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 विधानसभा का चुनाव भी कर रहे थे कि पहले हो जाए, माने हो जाना चाहिए।
उसमें तो तो विधानसभा का चुनाव भी लड़वा रहे थे साथ में। हम्म।
और यहाँ भी पेंच यही है कि उनको कम से कम सोलह जो उनकी सीटिंग है, एक तो किशनगंज को वो बार बार कहते हैं कि वो भी हमारा, चूँकि हम दूसरे नंबर पर थे तो वो भी हमारा ही है, तो सत्रह सीट।
हम्म। हम्म।
तो दोनों अपने दावे से पीछे हटने को तैयार नहीं है कि जो सीटिंग है वो तो लेंगे ही हम, बाकी जो बच रही हैं सीटें उसी पर शेष दलों को एडजस्ट करना है।
हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा नीतीश कुमार से बगावत करके गए वहाँ, माने चिराग पासवान नीतीश कुमार को देखना नहीं चाहते हैं, वो उसी में है।
हम्म।
ऐसे ऐसे सब लोग हैं, तो नीतीश कुमार चाहेंगे कि इन लोगों को मज़ा चखाएं तो उनकी कुछ सीटें कम हों।
हम्म।
चिराग पासवान और पशुपति पारस, उपेंद्र कुशवाहा और गया की सीट माने मांझी जी को मिल जाएगी।
मांझी जी। हम्म।
अब इसी से इन लोगों को संतोष करना पड़ेगा।
हम्म।
और जदयू और भाजपा अपनी जो संख्या उनकी पहले थी उस संख्या को वो चाहेंगे कि बरकरार रखें।
हम्म। तो
उसमें मुकेश सहनी अगर घुसे तो जदयू को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, उनको अपने सीट में से मुकेश सहनी को देना पड़ेगा।
हम्म। मतलब कि मुकेश सहनी का एडजस्टमेंट जेडीयू कोटा से होगा, भाजपा नहीं देने वाली।
नहीं, भाजपा तो उनको मुकेश सहनी को नहीं देने वाली है।
अगर मुजफ्फरपुर पर ही वो दावा लगातार बनाते रहे कि मुझे वही चाहिए, तो बीजेपी के पास क्या होगा? क्या बीजेपी अपने शर्तों पर मुकेश सहनी को NDA में ला सकती है? नमस्कार, आप Live Bihar देख रहे हैं, मैं हूं राजमोहन तिवारी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Live Bihar में। आज है तारीख 12 मार्च मंगलवार और हम हाजिर हैं अपने खास कार्यक्रम के साथ जिसमें हम चर्चा करते हैं बिहार से जुड़ी महत्वपूर्ण घटनाओं का। तो एक नज़र डाल लेते हैं सुर्खियों पर, क्योंकि बिहार में नई सरकार तो बन गई, लेकिन उसके बनने के लगभग डेढ़ महीने बीत जाने के बावजूद भी अभी तक आखिरकार मंत्रिमंडल विस्तार क्यों नहीं हो रहा है और सरकार काम कैसे कर पा रही है। तो मंत्रिमंडल विस्तार पर बड़ी खबर है, इस पर चर्चा करेंगे। और इसके अलावा जो बीते कई दिनों से चर्चा चल रही है NDA में सीट शेयरिंग को लेकर, तो उस पर भी बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है कि किस पार्टी को कितनी सीटें दी जाएंगी, क्योंकि दिल्ली में बीजेपी नेताओं की लगातार बैठक हो रही है और उसमें जो मंथन हुआ है उससे कई चीज़ें निकलकर बाहर आई हैं। फिर बात कर लेते हैं शिक्षा विभाग की, क्योंकि अभी भी अपर मुख्य सचिव के पद पर के के पाठक बने हुए हैं। केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर जाने की चर्चा है, कब जाएंगे इसको लेकर कुछ भी अब तक स्पष्ट नहीं है, लेकिन अपर मुख्य सचिव के पत्रों के द्वारा जिस तरीके से राजभवन से टकराव हो रहा है वो अब भी जारी है, क्योंकि जो 28 फरवरी को शिक्षा विभाग ने पत्र लिखकर कई कुलपति, कुलसचिव और परीक्षा नियंत्रक के वेतन रोक दिए थे, उस पर राजभवन में बड़ी बैठक हुई थी जिसमें कि शिक्षा मंत्री और उप मुख्यमंत्री मौजूद थे और कहा गया था कि वेतन जो बंद हुआ है उसे अब फिर से वापस ले लिया जाएगा उस आदेश को। लेकिन अब तक इस पर क्या फैसला हुआ है राजभवन को पता ही नहीं। तो एक बार फिर से राजभवन ने के के पाठक को पत्र लिखकर पूछा है कि बताइए कि जो बैठक हुई उस पर आपने अब तक क्या कार्रवाई की है। फिर हम बात कर लेते हैं बिहार में बढ़ते अपराध की। नई सरकार बन गई, NDA की सरकार में कई कई दावे किए गए, अपराधियों को, माफियाओं को उल्टा लटका देने की बात कही जा रही है, लेकिन इन सब के बावजूद अभी भी राजधानी पटना में लगातार आपराधिक वारदात बढ़ते जा रहे हैं। दिन दहाड़े गोली मारने की खबर हो या फिर लूट की, लगातार हो रही है। तो इन तमाम मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे। हमारे साथ दो वरिष्ठ पत्रकार मौजूद हैं, बाईं तरफ रवि रंजन जी हैं और दाईं तरफ प्रवीण बागी जी हैं। तो सबसे पहले चर्चा हम शुरू करते हैं जो NDA की नई सरकार बनी और मंत्रिमंडल विस्तार में पूरा मामला फंसा हुआ है, आखिरकार क्या इस पर खबर आई है?
देखिए, इसमें दो तरह की सूचनाएं आ रही हैं। एक तो ये बताया जा रहा है कि दो तीन दिनों के अंदर हो जाएगा, विधान परिषद का जो चुनाव होने वाला है वो उसके बाद ये हो जाएगा।
हम्म।
दूसरी सूचना ये है कि जब तक सीटों का बंटवारा नहीं हो जाता NDA के अंदर बिहार में, तब तक ये मंत्रिमंडल विस्तार नहीं होगा।
हम्म।
यानी जदयू या नीतीश जी कह सकते हैं कि वो दबाव बना रहे हैं इसके माध्यम से कि आप सीटों का बंटवारा पहले कीजिए, तब फिर मंत्रिमंडल का विस्तार होगा।
हम्म।
यानी इसके माध्यम से वो अपने हिसाब से फैसले करवाना चाह रहे हैं। और भाजपा परेशानी में अब ज़रूर पड़ गई है, उस पर लगातार दबाव पड़ रहे हैं, न सिर्फ जदयू से बल्कि कुशवाहा जी की पार्टी है, चिराग पासवान की पार्टी है, वो मांझी जी की पार्टी है, फिर वो चचा पारस जी की पार्टी है।
हम्म। हम्म। मांझी जी हैं, पारस जी हैं।
तो इतनी सारी पार्टियों को लेकर के, और मुकेश सहनी भी एक नई एंट्री हो गई है, वो भी चाह रहे हैं चुनाव लड़ना।
हम्म। नहीं एंट्री।
तो इन सबों के बीच कैसे तालमेल बैठाया जाए और कैसे सबों को खुश किया जाए, इसको लेकर के बड़ी कठिनाई में है भाजपा। अब वो कैसे, इसीलिए रात दिन आप देख रहे हैं कि दिल्ली में बैठक हो रही है, प्रदेश के नेताओं को बुलाया जा रहा है, आ रहे हैं जा रहे हैं, अभी भी प्रदेश के नेता दिल्ली में ही हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसमें राह निकालने की तैयारी हो रही है, कोशिश हो रही है।
हम्म।
और मुख्यमंत्री जो दो दिन का दौरा अपना इंग्लैंड का कट करके लौटे हैं, उसको भी इसी से जोड़ करके देखिए कि संकट कितना गहरा है, इससे ये पता चलता है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मुख्यमंत्री को भी वापस आना पड़ा दो दिन पहले ही। तो ये सब मिला करके संकट सिर्फ इंडिया ब्लॉक में ही नहीं है, संकट NDA में भी उतना ही है, मगर ये है कि उसकी खबरें थोड़ी दबी छिपी आ रही हैं और उसकी खबरें ज़्यादा सार्वजनिक हो रही हैं, तो इसलिए लग रहा है कि वहाँ संकट बड़ा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी यहाँ के नेता भी वैसा बयान नहीं दे रहे हैं विरोध में अपने गठबंधन के, इसलिए चीज़ें ऐसे ही हैं।
हम्म। ये आप कैसे देख रहे हैं जो मंत्रिमंडल विस्तार और सीट शेयरिंग का मामला?
नहीं, मंत्रिमंडल विस्तार का मसला भी यही है कि वो सीट शेयरिंग से जुड़ा हुआ है।
हम्म।
नीतीश कुमार चाहते हैं कि पहले सीट शेयरिंग हो जाए, उसके बाद मंत्रिमंडल का विस्तार हो। यही बात नीतीश कुमार महागठबंधन में भी वो कर रहे थे कि पहले सीट शेयरिंग कर लीजिए, जब वहाँ नहीं हुआ, हाँ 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 विधानसभा का चुनाव भी कर रहे थे कि पहले हो जाए, माने हो जाना चाहिए।
उसमें तो, तो विधानसभा का चुनाव भी लड़वा रहे थे साथ में। हम्म।
ये देखिए, नीतीश कुमार सीट शेयरिंग में जो 16-17 सीट जो वो लगातार वहाँ भी मांग रहे थे, और यहाँ भी पेंच यही है कि उनको कम से कम 16 जो उनकी सीटिंग है, एक तो किशनगंज को वो बार बार कहते हैं कि वो भी हमारा, चूँकि हम दूसरे नंबर पर थे तो वो भी हमारा ही है, तो 17 सीट।
हम्म। हम्म।
तो पिछला जो फार्मूला था कि दोनों पार्टियों ने सोलह ये सत्रह सत्रह ये चुनाव लड़े, जहाँ एक वो हार गए, तो वो सोलह उनका है और सत्रह इनका है।
सत्रह सत्रह। हम्म। हम्म।
लेकिन गठबंधन में पार्टियां जुड़ती जा रही हैं, अनेक पार्टियां जुड़ गईं और ऐसी पार्टियां जुड़ गईं।
हम्म।
उपेंद्र कुशवाहा नीतीश कुमार से बगावत करके गए वहाँ, माने चिराग पासवान नीतीश कुमार को देखना नहीं चाहते हैं, वो उसी में है।
हम्म।
ऐसे ऐसे सब लोग हैं, तो नीतीश कुमार चाहेंगे कि इन लोगों को मज़ा चखाएं, तो उनकी कुछ सीटें कम हों, तो नीतीश कुमार इसीलिए चाहते हैं कि सीट शेयरिंग पहले हो जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी, जब मलाईदार विभाग जो है, शिक्षा विभाग इनके पास हमेशा रहा है, लेकिन चुनाव लड़ने के लिए चुनाव से पहले माने मलाईदार विभागों की भी जरूरत रहती है। कारण पथ निर्माण विभाग किसके पास होगा, स्वास्थ्य विभाग किसके पास होगा, तो पहले बटा हुआ है।
तो ये सब तो पहले ही बढ़ चुका है।
लेकिन जो आठ मंत्री अभी हैं, अभी अनेक विभाग बांटे जाने हैं, तो
तो जैसे जैसे NDA में तो ये हो गया है कि जेडीयू के पास जो विभाग गए वो जेडीयू के मंत्री संभालेंगे, जो बीजेपी के पास विभाग गए वो बीजेपी के मंत्री संभालेंगे। अब कैबिनेट विस्तार में कौन मंत्री बनेगा इसका पेच है।
हाँ हाँ, और उसमें उसमें फिर जातिगत समीकरण भी बनाया जाएगा कि किस जाति के कितने मंत्री होंगे और कौन होगा, वो समीकरण तो बनेगा।
हम्म।
लेकिन सीट शेयरिंग जब तक इनको नहीं होगा, देखिए नीतीश कुमार, फिर ये बात हो सकती है कि नीतीश कुमार के मन लायक नहीं हुई बात तो वो मार जाएंगे पलटी, ये इसकी संभावना बहुत है।
हम्म। अच्छा।
वो तो चुनाव चाहते थे, मैंने ये राज्य का चुनाव भी हो जाए साथ में, अब वो नहीं हुआ तो नीतीश कुमार अपने हिसाब से जब तक लोकसभा में अपने सदस्यों को वो चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहुंचाएं, जहां पर वो हमेशा प्रेशर पॉलिटिक्स कर सके।
हम्म। लोग हम्म। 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 हम्म।
तो बात यही है कि मंत्रिमंडल विस्तार तभी होगा जब सीट शेयरिंग हो जाएगी। NDA की तरफ से ये बार बार कहा जा रहा है कि 16 तारीख या 17 तारीख तक ये सब कुछ हो जाएगा।
हम्म। तो सीट शेयरिंग को लेकर भी खबर आ रही थी कि दिल्ली में जो बीजेपी की बैठक हुई है उसमें तमाम पार्टियों को लेकर बातचीत हुआ है, किसको कितनी सीटें दी जा रही हैं, कैसे दी जाएंगी, इसको इस पर क्या खबर है?
वही तो पेंच फंसा हुआ है कि किसको कितनी सीटें दी जाए, इसी पर मामला सुलझ नहीं पा रहा है, क्योंकि सबकी महत्वाकांक्षाएं बहुत बड़ी हुई हैं और जो सिटिंग सीटें हैं भाजपा के पास सोलह सत्रह, उनके पास सोलह, जदयू के पास सोलह, तो दोनों अपने दावे से पीछे हटने को तैयार नहीं है कि जो सिटिंग है वो तो लेंगे ही हम, बाकी जो बच रही हैं सीटें उसी पर शेष दलों को एडजस्ट करना है।
हम्म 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 सत्रह। सोलह। हम्म
तो उसमें जदयू सत्रह चाह रही है, किशनगंज पर भी उसका दावा है कि सत्रह पर लड़े थे तो सत्रह पर फिर लड़ेंगे।
हम्म हम्म
भाजपा भी पीछे हटने को तैयार नहीं है, अब उसमें पाँच सीटें चाह रहे हैं चिराग पासवान, पशुपति पारस भी पाँच सीटों पर दावा कर रहे हैं, उपेंद्र कुशवाहा जो हैं वो अलग तीन सीट मांग रहे हैं।
हम्म हम्म
तो आखिर सीटें कहाँ से इतनी आएंगी?
हम्म
उसी में लोगों को मनाने की कोशिश हो रही है, मान मनोबल हो रहा है, कहाँ से किसको कैंडिडेट बनाने बनाना ठीक रहेगा, किस पार्टी को कौन सी सीट देनी उचित होगी, इसी पर मंथन चल रहा है।
हाँ, उसमें उसमें नई बात ये है कि ये जो बातें अभी छन के सामने आ रही हैं कि ये बात तय कर दिया है NDA में कि चिराग पासवान और उनके चाचा पशुपति पारस, इन दोनों को मिलाकर उनको चार सीट मिल सकता है या पाँच मिल सकता है, इससे चार से पाँच से ज़्यादा उनको दोनों को मिला के।
हम्म चार से पाँच दोनों को मिलाकर, मतलब पहले जो खबर आ रही थी कि चिराग को पांच सीट दिया जा रहा है, तो केवल चिराग नहीं है, उसमें पारस जी भी है।
हाँ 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 वो नहीं नहीं वो उसमें पारस जी भी हैं। अब पारस जी को एक पर संतोष करना पड़ेगा, चिराग को चार मिल जाए या उनको दो मिल जाए तो इनको तीन मिलेगा, माने ये चार या पाँच में ही इनको रहना है, इससे ज़्यादा उनको नहीं मिलना है।
हम्म हम्म तीन मिल जाए, रहना है, नहीं मिलना।
उपेंद्र कुशवाहा को मात्र एकमात्र सीट उनको मिलेगी और ये कहा जा रहा है, माने ये कयास हैं, अटकलें हैं, लेकिन कहा जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा के पास अब कोई चारा भी नहीं है तो वो कहीं कुछ नहीं करेंगे, उनको काराकाट से उनकी रहती है, वो काराकाट सीट उनकी है, वो उनको मिल जाएगी, बाकी सीट पर जो कह रहे हैं दावा वो उनको नहीं मिलने वाले हैं।
अच्छा। हम्म नहीं मिलेगा।
तो चिराग पासवान और पशुपति पारस, उपेंद्र कुशवाहा और गया की सीट माने मांझी जी को मिल जाएगी।
मांझी जी। हम्म
अब इसी से इन लोगों को संतोष करना पड़ेगा और जदयू और भाजपा अपनी जो संख्या उनकी पहले थी उस संख्या को वो चाहेंगे कि बरकरार रखें।
हम्म हम्म तो
उसमें मुकेश सहनी अगर घुसे तो जदयू को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, उनको अपने सीट में से मुकेश सहनी को देना पड़ेगा।
हम्म मतलब कि मुकेश सहनी का एडजस्टमेंट जेडीयू कोटा से होगा, भाजपा नहीं देने वाली।
हाँ नहीं, भाजपा तो उनको मुकेश सहनी को नहीं देने वाली है। भाजपा की जरूरत मैंने मुजफ्फरपुर में निषादों के नेता अजय निषाद उसके नेता हैं, माने उसके सांसद हैं वहाँ पर, और ये मुजफ्फरपुर सीट दावा करते हैं मुकेश सहनी की हमको मिलना चाहिए, तो अजय निषाद तो ऑलरेडी भाजपा के सिटिंग मैंने सांसद हैं और वो सहनी भी हैं।
हम्म
हरि सहनी का एक सेट किया था कि मुकेश सहनी की ताकत को कम करने के लिए हरि सहनी को ले आया, हालांकि हरि सहनी वो कमाल नहीं कर पाए और वो नहीं दिखा पाए, लेकिन उनके पास वो एक अजय निषाद हैं जो ज़रूरत पड़ेगी तो मुकेश सहनी आखिर खेलते के माने तीर के निशान पर वो खेल रहे हैं, माने नीतीश के तीर पर वो उनके तरकस के वो तीर हैं, तो नीतीश जिधर फेंकते हैं उधर वो जाते हैं, तो नीतीश कुमार को देना पड़ेगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
माने बीजेपी तो ये प्रस्ताव रखेगी कि आप अपने सीट में से उनको दीजिए अगर कोई देना है तो।
हम्म। हम्म। तो दिल्ली गए थे तो उसका कुछ फायदा अभी तक नहीं हुआ है।
अभी तक तो कुछ नहीं दिखा। जेपी नड्डा से उनकी मुलाकात कहा जाता है कि हुई और जेपी नड्डा ही सब कुछ करेंगे ऐसा भी नहीं है। अमित शाह हैं, नरेंद्र मोदी हैं और उनकी एक अपनी कमेटी होती है, सब करने के बाद प्रदेश की कमेटी भी उनको राय देगी कि मुकेश सहनी कितने ताकतवर हैं, उनको क्या।
हम्म।
लेकिन ये तय है, मान के चलिए कि नीतीश कुमार को ये कहा जाएगा कि मुकेश सहनी को अगर आप ला रहे हैं तो अपने सीट में से उनको दीजिए।
अगर मुजफ्फरपुर पर ही वो दावा लगातार बनाते रहे कि मैं मुझे वही चाहिए, तो बीजेपी के पास क्या होगा? क्या बीजेपी अपने शर्तों पर मुकेश सहनी को NDA में ला सकती है? एक विलय की चर्चा भी छिड़ी हुई है अंदर अंदर।
हाँ, विलय के लिए दबाव है क्योंकि ये बार बार प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं मुकेश सहनी तो बीजेपी के लिए।
हम्म, बीजेपी के।
तो इसलिए बीजेपी चाहती है कि वो अपनी पार्टी का विलय कर दें भाजपा में, ताकि वो समस्या ख़त्म हो जाए और इनको एक सम्मानजनक स्थान दिया जाएगा संगठन में भी, बाकी चुनाव लड़ाने में भी उनके समर्थकों को जगह दी जाएगी, उनको भी जगह दी जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर वो इसके लिए तैयार नहीं है। उनको ये आशंका लग रही है कि एक बार हम विलय कर गए तो फिर हमारा अस्तित्व समाप्त हो जाएगा और बार्गेनिंग कैपेसिटी हमारी जो है वो ख़त्म हो जाएगी, फिर जो पार्टी का आदेश होगा वो मानना पड़ेगा।
समाप्त हो जाएगा, खत्म हो जाएगा।
तो इसलिए वो विलय को तैयार नहीं है, इसकी संभावना भी कम लगती है कि विलय होगा।
हम्म।
जहाँ तक मुजफ्फरपुर सीट का सवाल है तो मुजफ्फरपुर सीट से ही अगर बात बन जाएगी तो हमको लगता है कि भाजपा वो देने को तैयार हो जाएगी, क्योंकि जो अभी के सिटिंग सांसद हैं वहाँ अजय निषाद, तो वो बहुत एक्टिव नहीं है ऐसा कहा जा रहा है।
हम्म। हम्म। अजय निषाद।
तो या उनको कहीं दूसरे जगह शिफ्ट भी किया जा सकता है कहीं।
हम्म।
तो ये एक सीट का अगर ये होगा, जीत होगा, तो वो भाजपा कर लेगी, उसको निपट लेगी।
हम्म। इसके अलावा एक चर्चा कर लेते हैं, जिस प्रकार से बिहार में नई NDA की सरकार बनी और इस सरकार ने आपराधिक गतिविधियों पर लगाम लगाने के कई दावे किए, नए कानून भी बना दिए गए हैं। केंद्रीय गृह मंत्री आते हैं तो वो कहते हैं पटना में आकर के उल्टा लटका कर सीधा कर देंगे, लेकिन ऐसा कुछ अब तक देखने को नहीं मिलता है। राजधानी पटना में आपराधिक गतिविधियां इतना बढ़ गई हैं जिसका अंदेशा आप नहीं लगा सकते थे। तो इस पर रवि जी क्या है, किस तरह?
दो दो महत्वपूर्ण खबरें जो आज की माने राजधानी पटना में घटी हैं कि सचिवालय कर्मी अपने माने बैग में कुछ रुपए लेकर बैंक जा रहे थे या चाहे कहीं भी जा रहे हों, उनका रुपयों से भरा बैग अपराधियों ने दिन दहाड़े उनसे छीन लिया और उनके सामने हथियार ताना।
हम्म। हम्म।
जब उन्होंने हाँ जब वो विरोध हाँ दिन दहाड़े ये घटना हुई तो सचिवालय कर्मी से छः लाख रुपए की लूट।
हथियार ताना मतलब दिन दहाड़े।
और देखिए एक ऐसी बात है कि स्टेशन पर माने डाकबंगला चौराहा से वहाँ 500 मीटर की भी दूरी नहीं है, डाकबंगला चौराहा पर तीन करोड़ रुपए का सोना लूट लिया गया अभी कुछ कुछ ही दिन पहले।
अच्छा। हम्म।
और आज माने निरीह बेचारे मजदूर जो ट्रेन से उतरे थे, कुछ पैसे कमाने बाहर जाते हैं, वहाँ से लौट के आए थे, उनके पास चालीस हज़ार रुपया था, उनका मोबाइल इत्यादि लोगों ने, बदमाशों ने दिन दहाड़े छीन लिया, उनको माने झापड़ मारा और उनको डराया धमकाया और उनके पैसे छीन लिए और चलते बने।
हम्म।
और वहाँ पर जहाँ पर ट्रैफिक पुलिस माने दस को तो जरूर रहता है जो लोगों से तसली करते रहता है, टेंपू वालों से पैसा छीनते रहता है, उन उन माने पुलिस वाले जो छीनने वाले लोग हैं उनके सामने ही ये छीनतई हो गई और माने मजदूरों का पैसा छीन के भाग गए, उनको मारा भी माने।
हम्म। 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 हम्म।
और तो ये जो है अपराधियों के हौसले जो बुलंद हैं, ये बताता है कि सरकार का इकबाल जो है वो ख़त्म हो गया है।
हम्म। हम्म।
नीतीश कुमार जो जीरो टॉलरेंस की बात करते थे वो तो टॉलरेंस अब है नहीं, माने वो तो उसका कोई मसला नहीं है।
हम्म।
ये जो नए डिप्टी सीएम हैं जो बार बार कहते हैं कि वहाँ जाके हम गया में कर देंगे, पिंडदान करवा देंगे, अपराधियों पर नकेल कस देंगे, बुलडोजर की सरकार यहाँ पर चलेगी, तो अब वो क्या कर रहे हैं भाई?
गया में पिंडदान। हम्म। हम्म।
वही तो है, डिप्टी सीएम है और उन्हीं की सरकार में ये सब हो रहा है।
हम्म।
राजधानी पटना सुरक्षित नहीं है, महिलाओं के चैन छीने जा रहे हैं, उनकी मोबाइल मोबाइल छीन, माने मॉर्निंग वॉक करते हुए जा रही औरतों के और उनको मोबाइल छीन लेते हैं सब, दिन दिन दहाड़े छीन लेते हैं और उस पर सरकार कुछ नहीं कर पाती है।
हम्म।
साइबर माने क्राइम इतना तेज़ी से बढ़ा हुआ है कि किसी को फ़ोन करके उनका ओ टी पी जा रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है करके उनके बैंक से पैसे निकाल लिए जा रहे हैं। और साइबर अपराध के आप चले जाइए शिकायत कराने, दरोगा कहेगा क्या सर आप भी यही कर रहे हैं, जाने दीजिए, और वो आपका शिकायत नहीं लेगा।
हम्म। हम्म।
और अगर ले भी लिया तो उस शिकायत का हुआ क्या, किस तरह की तफ्तीश चल रही है, कुछ पता नहीं चलेगा आपको, वो किसी का कुछ नहीं होगा, सबका पैसा चला गया और जो चला गया सो वो उसका कोई है नहीं।
हम्म। कुछ पता नहीं चलेगा। हम्म।
तो ये राजधानी पटना की बात है और पूरे राज्य में इसी तरह से अपराध, मुजफ्फरपुर में अपराध का कैपिटल है, माने मुजफ्फरपुर में हर रोज़ हत्या हो जाएगी, छिनतई हो जाएगा, लूट हो जाएगा, रेप हो जाएगा, ये सब तो ये होता है।
हम्म।
तो सरकार की चिंता इस ओर नहीं है, अभी तो चुनाव मोड में है तो सीट शेयरिंग हो जाए, हमको ज़्यादा सीट मिल जाए, उनको वो मिल जाए, लेकिन लोग कैसे जिएंगे, कैसे रहेंगे, माने और जान माल की क्षति जो लोगों की हो रही है, माने मान सम्मान का भी, माने इस सरकार में जिसमें ये कहते हैं जीरो टॉलरेंस की बात, इस सरकार में सरकार का इकबाल का ख़त्म होना यही बात है।
सब चुनाव है। हाँ। हम्म। हम्म।
जिस जंगल राज को कह रहे थे कि जंगल राज, उनके राज में लोग निकलते नहीं थे, आज भी तो लोग वही हैं, उसी स्थिति में जी रहे हैं।
हम्म। हाँ, मतलब कि अगर बाहर पैसा लेके निकले तो फिर पैसा वापस लेके नहीं आएंगे।
नहीं आएंगे, बिल्कुल नहीं।
हम्म।
और मुझे ये कहने में कोई झिझक नहीं है कि इस सरकार में जो नई सरकार बनी है, पुराने चेहरे की नई सरकार, उसमें अपराध और बढ़ गए हैं।
हम्म। बढ़ गए।
जो बढ़ चढ़ के दावे मंत्री और मुख्यमंत्री करते रहते हैं, उन दावों की हवा निकल गई है और अपराधियों का मनोबल इतना बढ़ गया है कि वो सरकार का जो हेडक्वार्टर है सचिवालय, वहाँ से सामने जाके छीन ले रहे हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
डाक बंगला चौराहे जैसे जगह पर घटनाएं हो रही हैं, गोली चल रहा है दिन दहाड़े, पुलिस नहीं कुछ कर रही है।
हम्म।
पुलिस का रवैया वही पुराना है, नई सरकार के आने का कोई असर नहीं है।
हम्म।
आप एक एफआईआर कराने जाइए तो दस थाना में आपको दौड़ाया जाता है, एफआईआर नहीं लिया जाता है। तो ये हालत है, बहुत दुर्दशा है बिहार की, लोगों की यहाँ के। और सरकार को इनसे कोई मतलब नहीं है। सरकार को उसकी औकात बता दी है अपराधियों ने।
हम्म।
पटना जैसे महत्वपूर्ण शहर में दिन दहाड़े रोज अपराध हो रही है, एक दिन की बात नहीं है, रोज कम से कम 25 अपराध रिकॉर्ड पर हैं जो अखबारों में छप रही है।
हम्म।
एफआईआर कितना होता है वो जाने दीजिए, मगर 25 अपराध कम से कम रोज पटना में हो रहा है और सरकार बेखबर है।
हम्म। तो नया आपराधिक कानून इन्होंने बनाया है, उसका भी कोई असर नहीं।
एक कहावत है कि हाथी के दांत और होते हैं, खाने के दिखाने के अलग अलग, तो वो सिर्फ दिखाने के लिए है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब वो कानून पहले भी कम नहीं थे, उसी कानून से 2005 में नीतीश कुमार ने अपराध कंट्रोल किया था ना इस बिहार में, फिर नए कानून की क्या ज़रूरत थी?
हम्म।
तो चूंकि केंद्र ने कानूनों में बदलाव किया तो इनको भी देखा देखी यहाँ करना था बदलाव कि हम भी कुछ नया करें, जनता को एक नई तस्वीर दिखलाएं।
हम्म। हम्म।
तो नई तस्वीर तो पुराने से भी बदतर हो, हो गई, कुछ नहीं हो रहा है, अपराधी एकदम मौज में है।
हम्म। लेकिन ये कह रहे थे कि महागठबंधन की सरकार आ गई इसलिए आपराधिक वारदात बढ़ गए हैं, तो महागठबंधन की सरकार तो चली गई।
चली गई तो अब तो सुशासन की सरकार आ गई, तो सुशासन की सरकार में तो अपराध और बढ़ गए हैं।
हम्म। हम्म।
और इसके लिए दोषी जो है विपक्ष कम नहीं है, विपक्ष इन मुद्दों को उठा नहीं रहा है, चुप्पी साधे हुए विपक्ष भी, यानी बढ़ते अपराध के पीछे सरकार और विपक्ष दोनों की मिलीभगत है, दोनों फेल हैं और जनता को असुरक्षित छोड़ दिया गया है।
हम्म।
पटना में या बिहार में कहिए, भगवान भरोसे छोड़ दिया गया है, ये स्थिति है।
हम्म। तो चलिए, आज के प्रमुख मुद्दों पे हम चर्चा कर रहे थे और जिस तरीके से NDA में अभी सीट शेयरिंग को लेकर और मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर चर्चा है और घमासान है, उस पर भी बातचीत हुई। NDA में जिस तरीके से बीजेपी नेताओं का दिल्ली में लगातार बैठक चल रहा है, उसको देखकर लग रहा है कि NDA में सीट शेयरिंग को लेकर जो जो वादे और दावे हुए हैं उस पर मंथन तो हो गया है, लेकिन आपने बीते कई दिन इधर लगातार देखा होगा कि एक तरफ जीतन राम मांझी के आवास पर जाकर बीजेपी नेता मुलाकात करते हैं, उपेंद्र कुशवाहा के आवास पर जाकर लगातार मुलाकात करते हैं और उसके बाद NDA में सीट शेयरिंग को लेकर जो खबर निकलती है वो इन नेताओं के लिए उतनी अच्छी नहीं है, क्योंकि कहा जा रहा है कि उपेंद्र कुशवाहा को महज एक सीट से ही संतोष करना पड़ेगा। चिराग पासवान को पांच सीट मिलने का वादा जरूर हुआ था, लेकिन अब की खबर के अनुसार वो पांच सीट केवल उनको नहीं बल्कि उनके चाचा पशुपति कुमार पारस को जोड़ कर दिया जा रहा है। हालांकि पशुपति पारस ने भी ये जो उनके सामने फॉर्मूला रखा गया है, उसे अस्वीकार कर दिया है। अब देखना होगा कि किस तरीके से बीजेपी चाचा भतीजे को मैनेज करती है और कैसे अपने साथ जोड़े रखती है। वहीं दूसरी तरफ बात करें अन्य राजनीतिक दलों में जेडीयू की, तो जेडीयू के सामने 16 सीटों की जो उनकी सीटिंग है उसे बनाए रखने की बात जरूर है, लेकिन उसमें मुकेश सहनी के जुड़ने की भी खबर निकलकर सामने आ रही है। तो देखना होगा कि NDA में सीट शेयरिंग का जो ये खबर निकल कर आ रहा है वो किस प्रकार से, क्या सही में इसी पर बात बन गई है या फिर इसमें और भी आपको कुछ नया देखने को मिलेगा, क्योंकि फार्मूला सेट बीजेपी ने किया है, गठबंधन वाले मानेंगे या नहीं मानेंगे। चिराग के बगावती सुर आप लगातार इन दिनों देख ही रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच राजधानी पटना में ही जो आपराधिक वारदात है वो लगातार बढ़ रहे हैं और ये पुलिस प्रशासन के लिए भी, सरकार के लिए भी और जनता के लिए सबसे ज़्यादा चिंता का विषय बना हुआ है, क्योंकि कंट्रोल करने में प्रशासन पूरी तरह से विफल होता नजर आ रहा है। तो बने रहिए Live Bihar के साथ, तमाम अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।